हेलो फेंज मैं अनामीका मेरे किसिन में आप सभी का ज्वागत है आज मैं आलू 65 की रेश्पी लेकर आई हूँ इसे बनाना बहुत ही आशान है और खाने में बहुत ही टेश्टी होता है इसे हम तीन से चार एश्टेप में तयार कर लेते हैं इसे आलू को छिल के वायल कर ले दूसरे एश्टेप में हम इसमें कॉर्ण फ्लोर और मशाला नमक टैड करेंगी तीसरा एश्टेप फ्राइब करना है और चौधे में ग्रेवी तयार करके फाइनली अपने 65 तयार हो जाता है तो इस रेश्पी को आप ज़रो ठ्राइब कीजिए अगर आज की मेरी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक किए शब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए कि सबसे पहले हम गैसे पानी उबालने के लिए रखेंगे तो आप ध्यान से रिखिए पानी में उबाल आ चुका है अब हम इसमें डालेंगे एक चमच नमक और नमक को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमने आलू को ऐसे पीसे काट लिए हैं आप यहां से रेखिए हमने मेडियम साइज के पीस काट रखें हैं और इसे हम दो से तीन मर्द हो लिए हैं जिससे इसका श्टार्च जो है वो निकल गया है अब हम इसे पान पानी को कटके एक बोल में निकाल लेंगे अब हम गास के फ्लेम को आफ कर लेंगे और एक इस टेनर से आलू को ऐसे निकाल लेंगे अब हम नेक्स्ट प्रोसेर शुरू करेंगे अब हम इसी आलू में डालेंगे एक चमच ब्लैक पेपर एक चमच रेडशीदी पॉटर हमने आलू वालने में नमक डाला था इसके तिये हम वन फोर्थ चमच नमक डालेंगे और अब हम इसमें सार चमच कॉर्ण फ्लोर डालेंगे और इसे हम अच्छे से ऐसे टॉस कर लेंगे इससे क्या होगा आलू में जो मोस्चर है उसमें अपना कॉर्ण फ्लोर मिर्च अच्छे से लिपड़ जाएगा अगर आपको जरूरत पढ़े तो एक से दो चमच पानी डाल सकते हैं लेकिन जरूरत के लाइक इसमें मोस्चर रहती है उतने में अपनी कॉर्ण फ्लोर डिपड़ जाती है तो हमने इसे अच्छे से पोट कर लिया ह अब हम 10 मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे तो हमने 10 मिनट तक इसे आलू को ठंडा कर लिया है अब हम एक एक आलू को ऐसे सदनी में भर लेंगे और हम गैस के तरफ चलेंगे गैस पे हमने तेल गरम होने के लिए रख दिया है तेल बहुत ही बढ़िया गरम हो चुका है अब हम उसमें इस हरने वादी आलो को दिज़े से चलेंगे और अब हम इसे प्ताई करेंगे तो एक साइट से प्राइब होने के बाद हम उसको उलट लेंगे अब हम इसे चलाते हुए अच्छी से प्राइब करेंगे जब तक एक रीश्पी होगा तब तक हम प्राइब करेंगे हमने आलो को 50 परशेंट उबार लिया था 50% हमें प्राइब करना है हमने आलो को चलाते हुए ब्राउन होने तर प्राइब कर लिया है अब हम इसे एक प्लेट पे टीशू पेपर रखके निकाल लेंगे तर ऐसे हम इसको घरणी से जाड़के और प्लेट में निकाल लेंगे देखिए कितना प्रंची हुआ है आवाज आ रहा है और सेम प्रोशेश से हम दुसरे भी यालो को प्राइब कर लेंगे हमने सनाते हुए दुसरे बैच को भी स्ट्राइक कर लिया है इसका भी कलर अच्छा सा हो गया है अब हम इसे भी प्लेट में निकाल लेंगे बहुत ही आजानी से बन जाता है और खाने में तो टेश्टी होता ही है अब हम गैस के फ्लेम को आफ कर लेंगे अब हम नेक्स्ट प्रोसेश शुडू करेंगे अब हम गैस पे एक फ्लाइपर रखे हैं और उसने हम दो टेवले स्फुन देल डाले हैं अब हम गैस को आउन कर लेंगे और तेल को अच्छी से गरम होने देंगे तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे बाड़ी कटा हुआ लहसुन तो ये दो चमश हमें रखिल काट रखा है और इसे हम कुछ चेकेंड के लिए ऐसे प्राइब कर लेंगे हम इसे ब्राउन नहीं होने देना है अब साथ में हम डालेंगे एक बड़ा हुआ प्याज जिसे हमने बाड़ी काट लिया है और त्याज के साथ हम इसे भी आदहा मिनाट तक होनेंगे याज के साथ ही हम डालेंगे कुछ करी पत्ता और यहां पे हम दो खोल रेट चिली डालेंगे और सबको हम अच्छे से लेगी अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चमच नमक आप टेस्ट के मुशार डालें यहाँ पे हम एक चमच का स्मीदी राज मिर्च डालेंगे आधा चमच गड़म मसाला और इसे हम अच्छे से मीक्स कर लेंगे कुछ सेकेंड के लिए हमें मीक्स करना है नहीं तो मीक्स दरने लगता है अब हम इसमें डालेंगे दगी तो यहाँ पे एक चोटा कटोड़ी हम दगी डालेंगे और इसे अच्छे से हम भूनेंगे तो आप ध्यान के देखिए अपनी ग्रेवी जो है गाड़ी हो चुकी है अब हम इसमें डालेंगे रेड फूट कलर यह अप्शनल है यह तो मार्केट में बेचने वाले डालते हैं या कलर बढ़ियां आये उसके लिए डाला जाता है आप चाहें तो इसे इसकी भी कर सकते ह हैं तो हम यहाँ पे एक पींज रेल फूट कलर बाल रही है ऑडो इसे हम अच्छे सेब्स कर लेंगे देखिए इतना सुनर कलर आया है अब हम इसमें डालेंगे आलू जिसे हमें फ्राइ किया था चाह और इसे अच्छेसे मिम कर Um beige और शांत में हम डालेंगे पूरा साथ बाड़ी कटा हुआ धनिया पत्ता गैस के फ्लेम को हम आफ कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे तो अब यहां से देखिए अपनी आलो 65 बनकर प्यार है इसका कितना प्यारा कलर आया है और इसकी खुस्कु तो घर में फैल गई है अब हम इसे सर्व करेंगे तो अब हम एक सर्विंग बाउल लेंगे और इसमें सर्व करेंगे आलो 65 बनकर तयार है इसे आप जरो ट्राइ किजिएगा कि खाने में बहुत ही जबरदस्त लगता है तो अगर आज की मेरी आलो 65 की प्रेश्वी आपको पसंद आए तो मेरी सेनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमिट करना मत भूलिए धन्यव झालो 16. झालो 16. झालो 16. झाल झाल